नमस्कार आप देख रहे हैं श्यामीनीमैनपुर्य और मैं हूँ आपके साथ स्यांति तुर्याथा मैन पुरी में जमीनी विवाद में महला की गोली मार कर हत्या काफी दिनों से चल रहा था जमीनी विवाद पांच लोगों पर महला की हत्या का आरो मौके पर पहुँची पुलिस गटना की जांच में जुटी मरतक महला रेखा का सब पोस्ट वाटम को भेजा पीडित परिवार की तहरीर पर मुकदमा दर्ज किया जा रहा है एस पी आरोपियों की गरपतारी के लिए टीमें गटित की गई है यह एस पी द्वारा बताया गया है मामला यह मैन पुरी के ठाना भोगाउं के रामनगर अहरवा की घटना बताई जा रही है मामला ये थाना छेत्र के गाउं रामनगर अहरवा में सुम्बार की शुबह नामजाद लोगों ने घर में सो रही महला की गोली मार कर हत्या कर दी बारदात की शूचना मिलने के बाद एस पी ने घटना इस तलका निरी चड़ किया और गरपतारी के लिए तीन टी में घटित कर दी हत्या के पीछे एक पट्टे की जमीन की रंजिस बताई गई है पुलिश आरोफियों की तलास में तविश दे रही है राम नगर अहरवा निवासी रेखा का शियब 35 वर्षी को करीब 15 साल पहले एक जमीन का पट्टा मिला था एक वीगा जमीन पर रेखा का परिवार कावी था आदा वीगा जमीन को लेकर पडोसी सर्वेश साक्यों और उमाज चरन से विवाज चल रहा था उक्त विवाद की शिकायत पर रविवार को लेक पार और पुलिश जांच के लिए भी पहुँची थी दोनों पच्छों को समझा वुजा कर वापस लोट गई थी इसके बाद सुमार की शुबह आरोपियों ने घर में सो रही रेखा कि गोली मात मार कर हत्या कर दी हत्या कांड की शुचना मिलने के बाद एस्पी बिनोद कुमार ने कटना इस तलका निरी चड़ किया पुलिश टीम गठिट कर दी गई है जिससे आरोपियों की तलाश जारी है इस सम्मंद में मिरतिका के पती ने क्या का और एस पी बिनोद कुमार ने क्या बताया हम आपको सुनवाते हैं खबर के जरी है कि महला की गोली मार कर हत्या कर दिये किस बज़ाई से तो क्या गटना क्या गटने किसको मारे जमीनी विवाद की बज़ाई से लगातार आप प्रसासन से अपनी बात कह रहे थे कितने लोग इस हत्या कांड में सामें थे पांचे लोग है क्या कोई धंकी अपनी है करके आई है फिर भी कोई सुनवाई नहीं दरूगा दावते पकड़की लेगे उसे उसे फिर जांगे निज्या पूर्चे लेगा कि लेगा कि देखे कि अधिया कर दोगे यह तूरा श्यार कि अधियर खाना पोगाओं के आई आम लगर तेरूआ का मामना थे इसमें रेखा देजी हैं रूबाद कर देखे प्रिये दर्ष को अपने आप देखे आज पास की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए श्यामनीज मेंपुरी चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक जरूर करें खन्यवाद